प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
28 नवंबर शनिवार। पहला पाठ प्रकाशना ग्रंथ अध्याय 22 वचन संख्याएँ एक से सात तक। उसने मुझे यूहन्ना को स्फटिक जैसे संजीवन जल की नदी दिखाई, जो ईश्वर और मेमने के सिंहासन से उमड़ रही थी। नगर के चौक के बीचों बीच बहती हुई नदी के तट पर जो दोनों और एक जीवन वृक्ष था, जो बारह बार हर महीने एक बार फल देता था। उस पेड़ के पत्तों से राष्ट्रों का इलाज होता है। वहाँ कुछ भी नहीं रहेगा जो अभिशाप के योग्य हो। वहाँ ईश्वर और मेमने का सिंहासन होगा। उसके सेवक उसकी उपासना करेंगे, वे उससे आमने सामने देखेंगे और उसका नाम उनके माथे पर अंकित होगा। वहाँ फिर कभी रात नहीं होगी। उन्हें दीपक या सूर्य के प्रकाश की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि प्रभु ईश्वर उन्हें आलोकित करेगा और वे युगों युगों तक राज्य करेंगे। उसने मुझसे कहा, ये बातें विश्वसनीय और सत्य हैं।
जो नबियों को प्रेरित करता है, उस प्रभु ईश्वर ने अपने दूत को भेजा है, जिससे वह अपने सेवकों को निकट भविष्य में होने वाली घटनाएँ दिखाएँ। देखो, मैं शीघ्र ही आऊँगा। धन्य है वह जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी का ध्यान रखता है। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 21 वाक्य संख्या 34 से लेकर 36 तक। सावधान रहो, कहीं ऐसा ना हो कि भोग विलास, नशे और संसार की चिंताओं से तुम्हारा मन कुंठित हो जाए और वह दिन फंदे की तरह अचानक तुम पर आ गिरे, क्योंकि वह दिन समस्त पृथ्वी के सभी निवासियों पर आ पड़ेगा। इसलिए जागते रहो और सब समय प्रार्थना करते रहो, जिससे तुम इन सब आने वाले संकटों से बचने और भरोसे के साथ मानव पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बन जाओ। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। ख्रिस्त में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम लोगों ने अक्सर यात्रा करते समय साइन बोर्ड में पढ़ा होगा, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। अर्थात जब भी हम यात्रा करते हैं तो हम भरसक कोशिश करते हैं कि यातायात संबंधित हर एक नियम का हम पालन करें। और जब हम इन नियमों का, यातायात संबंधित सभी नियमों का जब हम पालन करते हैं तो हमारी यात्रा सुरक्षित होती है। हम सुगमता से अपने स्थान पहुंच जाते हैं और अपने जो भी रिश्तेदार हैं उनसे हम मिलते जुलते हैं और हमारा प्रेम आगे बढ़ता है। लेकिन उसी स्थान पर जब हम लोग यातायात के नियमों की अनदेखा करते हैं तो हमारे साथ कई बार घटना घट जाती है और वह घटना कभी-कभी हमारे जीवन और मृत्यु पर आ टिकती है। इसलिए हमें चाहिए कि जब भी हम यात्रा करते हैं तो यातायात संबंधित नियमों का हम पालन करते हैं। जी हाँ मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज प्रभु यीशु हमारे आध्यात्मिक यात्रा के विषय में सचेत करते हुए हम लोगों को चौकस रहने के लिए प्रभु कहते हैं। जब हम अपनी आध्यात्मिक यात्रा इस संसार पर कर रहे हैं तो हमें बहुत सी चीज़ों को अपने ध्यान में रखने की आवश्यकता है। जब हम संसार में जी रहे हैं, जब हम सांसारिकता के अधीन होकर जीवन जी रहे हैं, तो हमें चाहिए कि हम प्रभु के वचनों को और प्रभु के संदेश को अपने जीवन में लागू करें।
और जब हम उसे अपने जीवन में लागू करते हैं तो हमारी आध्यात्मिक यात्रा सफल होती है। हम अपनी आध्यात्मिक यात्रा में हम लोग सफलता प्राप्त करते हैं। आज उसी के विषय में प्रभु हम लोगों को यहाँ पर सचेत करते हैं कि जब तुम इस संसार में हो तो तुम लोगों को, हर एक लोगों को सचेत रहने की आवश्यकता है। हमें सचेत रहने की आवश्यकता क्यों है, इसके विषय में हम संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय 26 में हम पढ़ते हैं, जहां गेत्सेमनी बारी में प्रभु प्राण पीड़ा सह रहे थे, तो वहां अपने शिष्यों को आगाह करते हैं कि आने वाले जो संकट है वो उन पर भारी होने वाली है। हम वचन 41 में पढ़ते हैं, जहां प्रभु अपने शिष्यों के पास आकर उनसे कहते हैं, जागते रहो और प्रार्थना करते रहो, जिससे तुम परीक्षा में ना पड़ो। आत्मा तो तत्पर है परंतु शरीर दुर्बल है। प्रभु यहाँ साफ-साफ अपने शिष्यों को बताते हैं कि उन्हें सचेत रहने की आवश्यकता है, उन्हें जागते रहने की आवश्यकता है, उन्हें प्रार्थना करते रहने की आवश्यकता है। उन्हें क्यों आवश्यकता है? क्योंकि उनकी आत्मा तत्पर है लेकिन शरीर दुर्बल है। जी हाँ मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब हम इस संसार में अपना जीवन जी रहे हैं तो कभी-कभी सांसारिकता हमें अपनी ओर आकर्षित करती है और कभी-कभी हो सकता है कि हम सांसारिकता में इतने डूब जाएंगे कि हम उससे बाहर निकल नहीं पाएंगे और इस तरह से हम अपने जीवन को गंवा देंगे। इसलिए प्रभु अपने शिष्यों को सचेत करते हुए उन्हें जागते रहने के लिए और प्रार्थना करते रहने के लिए कहते हैं। आज के सुसमाचार में भी प्रभु वही हम प्रत्येक जन को कह रहे हैं कि हम लोगों को जागते रहने की ज़रूरत है, हम लोगों को प्रार्थना करते रहने की ज़रूरत है। जब हम संत लूकस के सुसमाचार अध्याय 21 को, जो आज का सुसमाचार का एक भाग लिया गया है, जब पूरे अध्याय को जब हम लोग देखते हैं तो इसमें संसार के अंत के विषय में प्रभु बारंबार अपने शिष्यों को और अपने साथ जो चल रहे हैं उन लोगों को बताते हैं कि संसार का अंत होगा और वो किस प्रकार होगा। हम अध्याय 21 में पढ़ते हैं, मंदिर के विनाश की भविष्यवाणी के बारे में प्रभु कहते हैं। उसके बाद विपत्ति किस प्रकार से लोगों के बीच में आएगी उसे प्रभु बताते हैं। उसके बाद में प्रभु महासंकट के विषय में प्रभु बताते हैं और उसके बाद में प्रभु मानव पुत्र के पुनरागमन के विषय में बताते हैं और उसके बाद में ये घटना किस प्रकार होगी और कब होगी इसके विषय में प्रभु बताते हैं। इस पूरे अध्याय में प्रभु संसार के अंत के विषय में बतलाते हैं। संसार के अंत तक अपने जीवन को बनाए रखने के लिए प्रभु आज हम लोगों को यहाँ उपाय बता रहे हैं।
सबसे पहला उपाय है, हम लोगों को जागते रहने की आवश्यकता है। हम लोगों को जागने की आवश्यकता है। हम लोगों को सांसारिकता में डूबने की आवश्यकता नहीं है। हम लोगों को सांसारिकता से ऊपर उठने की आवश्यकता है और वही आवश्यकता जागने की दशा को प्रदर्शित करती है। और दूसरा उपाय हम लोगों को प्रभु बताते हैं, प्रार्थना करने की आवश्यकता है। हम लोगों को सतत रूप से, निरंतर रूप से प्रार्थना करने की आवश्यकता है। प्रभु हम लोगों को जागने और प्रार्थना करते रहने के लिए क्यों कहते हैं? आज के वचन में हम लोग देखते हैं कि प्रभु तीन कारणों के कारण हम लोगों को जागते रहने के लिए और प्रार्थना करते रहने के लिए हम लोगों को बताते हैं। पहला कारण है भोग विलास के कारण में, दूसरा कारण है नशा और तीसरा कारण है संसार की चिंताएँ। भोग विलास, नशा और संसार की चिंताएँ। और जब हम इन तीनों कारणों के कारण अपने मन में कुंठित हो जाते हैं, तब उस दिन जब न्याय का दिन आएगा तो हम, हम अयोग्य बन जाएँगे। इसलिए प्रभु हम लोगों को आगाह करते हुए, सचेत करते हुए चौकस रहने के लिए कहते हैं और कहते हैं कि जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। अब हमारे लिए सवाल उठता है कि हमें जागते क्यों रहना चाहिए, हमें प्रार्थना करते क्यों रहना चाहिए? मसीही विश्वासी होने के नाते यीशु हमारा गुरु है, यीशु हमारा मार्गदर्शक है और उसने हम लोगों को जीवन को सुरक्षित रखने के लिए और न्याय के दिन प्रभु के राज्य में प्रवेश करने के लिए एक मार्ग बतलाया है, सत्य का मार्ग बतलाया है, जीवन का मार्ग बतलाया है। इसलिए हम लोगों से ये अपेक्षा की जाती है कि जब संसार का अंत हो तो हम सभी कोई स्वर्ग राज्य में प्रवेश कर पाएँ। और इसलिए प्रभु जीवन के मार्गों को बताने के साथ-साथ स्वर्ग में प्रवेश करने का तरीका और उपाय भी बताते हैं। हम लोग यूहन्ना के पहले पत्र अध्याय 2 वाक्य संख्या 27 और 28 में हम लोग पढ़ते हैं, जहां पर यूहन्ना अपने लोगों से कहते हैं, तुम लोगों को मसीह से जो पवित्र आत्मा मिला है वह तुम में विद्यमान रहता है, इसलिए तुमको किसी अन्य गुरु की आवश्यकता नहीं। वह तुम्हें सब कुछ सिखलाता है, उसकी शिक्षा सत्य है, असत्य नहीं। तुम उस शिक्षा के अनुसार मसीह में बने रहो। अर्थात हम लोगों को प्रभु ने पवित्र आत्मा दिया है, वह हमारा सहायक है। और इसलिए संत यूहन्ना अपने लोगों को बार-बार कहते हैं कि तुम लोगों को मसीह से जो पवित्र आत्मा मिला है वह तुम में विद्यमान रहता है, क्योंकि जब वह पवित्र आत्मा हम लोगों में विद्यमान है तो वह पवित्र आत्मा हम लोगों का मार्गदर्शक करेगा।
और मसीह होने के कारण हर एक मसीह को वही पवित्र आत्मा मिलता है और उस पवित्र आत्मा के अधीन होकर हम लोगों को अपने जीवन को व्यतीत करने की आवश्यकता है। इसके बाद में यूहन्ना कहते हैं, बच्चों अब तुम उनमें बने रहो जिससे सब वह प्रकट हो, तो हमें पूरा भरोसा हो कि उनके आगमन पर उनसे अलग होने की निराशा ना हो। संत यूहन्ना कहते हैं कि प्रभु जो हमारा गुरु है, जो हमको पवित्र आत्मा देने वाला है, जब उनके अधीन होकर जब हम अपने जीवन को व्यतीत करते हैं तो अंत में हम लोगों को निराशा नहीं होगी, अंत में हम लोगों का जीवन सफल होगा। ठीक उसी प्रकार से जब हम लोग यातायात के हर एक नियम का जब हम लोग पालन करते हैं तो हम अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच जाते हैं और हम अपने सगे संबंधियों से मिलते हैं, भाई बहनों से मिलते हैं और इस प्रकार से अपनी खुशी को हम एक दूसरे में बांटते हैं। और उसी प्रकार से जब हम लोग अपनी आध्यात्मिक यात्रा, अपनी जीवन यात्रा जब हम इस पृथ्वी पर समाप्त करते हैं और जब हम लोगों को अनंत जीवन मिलता है तो हम वही खुशी, वही प्रसन्नता हम अन्य लोगों के साथ में बांटते हैं। आज के पहले पाठ में संत यूहन्ना अपनी दिव्य दृष्टि को बताते हुए हम लोगों से कहते हैं कि उसे संजीवन की नदी दिखाई जो ईश्वर और मेमने के सिंहासन से बह रहे थे। नगर के चौकों के बीचों बीच बहती हुई नदी के तट पर दोनों ओर एक जीवन वृक्ष था जो बारह बार हर महीने एक बार फल देता था। उस पेड़ के पत्तों से राष्ट्रों की चिकित्सा होती है। अर्थात जब हम लोग प्रभु के राज्य में प्रवेश करेंगे, जब हम इस संसार में जीकर जब हम प्रभु के राज्य में प्रवेश करेंगे तो हमारा जीवन प्रभु के द्वारा संचालित होगा और हम उस पेड़ के सदृश होंगे जो नदी के किनारे में होता है। यहाँ पर संत यूहन्ना आगाह करते हुए कहते हैं, हम लोगों को बताते हैं कि वह हर एक महीने में फल देता है और उसके पत्तियों के द्वारा राष्ट्रों का उपचार होता है। अर्थात हम अपने जीवन के द्वारा प्रभु का यशोगान करते हैं, हम अपने जीवन के द्वारा दूसरे लोगों को प्रेरित करते हैं। संत यूहन्ना फिर कहते हैं, वहाँ कुछ भी नहीं होगा जो अभिशाप के योग्य होगा।
अर्थात वह पूर्ण रूप से पवित्र होगा, अर्थात वहाँ किसी प्रकार की त्रुटि नहीं होगी, वहाँ किसी प्रकार की नकारात्मकता नहीं होगी। जैसे कि प्रभु ने हम लोगों को सुसमाचार में चौकस रहने के लिए तीन कारण बताते हैं। सांसारिकता है, भोग विलास है, नशा है, और ये जो तीन चीज़ें हैं वे हमारे लिए मृत्यु का कारण बन सकती है। और इसलिए यहाँ पर संत यूहन्ना हम लोगों को प्रेरित करते हुए कहते हैं कि जब तुम इन नकारात्मक चीज़ों को त्याग कर, परित्याग कर जब आगे बढ़ते हो तो वहाँ पर किसी प्रकार की नकारात्मकता नहीं होगी, वहाँ पर किसी प्रकार का अभिशाप नहीं होगा, क्योंकि आगे संत यूहन्ना कहते हैं वे उसे आमने सामने देखेंगे और उसका नाम उनके माथे पर अंकित होगा। अर्थात हम लोग साक्षात रूप से ईश्वर के सामने होंगे, उनके दर्शन करेंगे, उनके महिमा से अपने आप को आलोकित करेंगे। आगे फिर से यूहन्ना कहते हैं वहां फिर कभी रात नहीं होगी, उन्हें दीपक या सूर्य के प्रकाश की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि प्रभु ईश्वर उन्हें आलोकित करेगा और वे युग युगों तक राज्य करेंगे। अर्थात जब हम लोग संसार की यात्रा को सफलतापूर्वक हम लोग समाप्त करते हैं तो हमारे लिए किसी भी चीज़ की कमी नहीं होगी। हमें संसार की आवश्यकता नहीं होगी, सांसारिकता की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि ईश्वर स्वयं हमारे सामने होगा और उसे हम साक्षात रूप में अपने आमने सामने देखेंगे और उसके आलोक से हमारा जीवन भर जाएगा और उसके साथ हम लोग युग युगों तक राज्य करेंगे, उसके राज्य के भागीदारी बनेंगे। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, आइए हम लोग इस वचन के अनुसार अपने जीवन में बदलाव लाने की कोशिश करें, उसमें परिवर्तन लाने की कोशिश करें। हम लोगों को जांच करने की आवश्यकता है, क्या मेरा जीवन सांसारिकता भोग विलास में निहित है? क्या मैं उसके अधीन होकर अपने जीवन को व्यतीत कर रहा हूँ? यदि हम संसार के अधीन होकर उसके अनुरूप जीवन व्यतीत कर रहे हैं तो हमें आवश्यकता है कि हम अपने जीवन को सुधारें और अनंत राज्य के भागी बन सकें, उस राज्य के भागी बन सके जहां पर हम लोग प्रभु को आमने सामने देखेंगे और उसके राज्य में अनंत काल तक हम लोग राज्य करते रहेंगे। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु जी, हम धन्यवाद देते हैं तेरे अनमोल वचन के लिए, हमें आगाह करने के लिए कि प्रभु हमें जब संसार में जीवन जीना है तो हमें चौकस रहना है।
सांसारिकता के अधीन नहीं बल्कि तेरे आत्मा के अधीन होकर हमें जीवन जीने की आवश्यकता है। प्रभु हमें बल दे कि हम पवित्र आत्मा के वरदानों से पूर्ण हो जाएं, उनके मार्गदर्शन के अनुसार अपने जीवन को सफल बना पाएं। पवित्र आत्मा की शक्ति के द्वारा हम लोग जागते रहें, हम लोग हर एक दिन प्रार्थना करते रहें ताकि तेरे राज्य में हम प्रवेश कर सकें और तेरे दूतों और संतों की संगति प्राप्त करते हुए युग युगों तक तेरे राज्य में अनंत जीवन प्राप्त कर सकें। हमें प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।